नमस्कार प्यारे दर्शकों, मैं आपका ज्योतिष मित्र आदित्य द्विवेदी स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel नक्षत्र तक में। आज हम ज्योतिष के एक नए रोचक विषय वस्तु के बारे में सीखेंगे। उसके पहले आपको बता दें, अगर आप अपनी कुंडली का परामर्श चाहते हैं, अपने प्रश्नों के उत्तर चाहते हैं, समस्याओं का समाधान चाहते हैं, खराब ग्रह दशाओं के उपाय जानना चाहते हैं, कुंडली मिलान करवाना चाहते हैं या किसी शुभ मुहूर्त के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं, तो आप हमारे नंबर पर हमें कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। कॉल करने पर या मैसेज करने पर शुल्क आदि के बारे में आपको विवरण मिल जाएगा। नीचे नंबर दिया जा रहा है, आप उस नंबर पर seven eight double zero seven seven one seven seven zero पर संपर्क कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं और कुछ रोचक नया सीखते हैं।
आज कुछ धन से संबंधित ऐसे योगों के बारे में चर्चा करने वाले हैं। अगर ये योग ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आपकी कुंडली में हो तो आप धनी सुखी भी होंगे, महान और नायक जैसा रोल आपका समाज में होगा। टाटा, बिरला, अडानी और अंबानी बनने के योग बहुत से लोग अपनी कुंडली में जानना चाहते हैं, तो उन्हीं योगों के बारे में आज का कार्यक्रम हम लेकर के आए हुए हैं। यहाँ पर हम गजकेसरी योग, राजाधिराज योग, पद्म पद्म सिंहासन योग, लक्षाधिप योग, धनागम योग, शुभ धनार्जन योग, पर्याप्त आय योग, भाग्यवान योग, मानी योग, सतकीर्ति योग और यहाँ पर यात्रा योग, परिवर्तन योग के बारे में हम आपको बताने वाले हैं। तो इन सारे योगों को आप अपनी कुंडली में कैसे अप्लाई करेंगे, इसके लिए पहले एक बेसिक चीज आपको समझनी है कि आप अपनी लग्न कुंडली खोल लीजिए और यहाँ पे जो टर्म बार बार प्रयोग होगा कि लग्नेश, द्वितीयेश, तृतीयेश, चतुर्थेश, पंचमेश, हर भाव के स्वामियों का प्रयोग होगा। तो सबसे पहले आप यह अपनी कुंडली से निकाल लीजिए कि लग्नेश कौन है। लग्नेश पहले भाव के स्वामी को लग्नेश बोलते हैं। पहले भाव में जो गिनती लिखी हो, हर गिनती का स्वामी मैंने यहाँ पे लिख दिया है। यहाँ पे नौ नंबर की गिनती है, नौ का स्वामी कौन सा ग्रह है? गुरु है। तो इसी प्रकार से आप अपने हर भाव के स्वामियों को निकाल लीजिए। द्वितीय भाव ये है, तृतीय, चतुर्थ, पंचम, षष्ठम, सप्तम, अष्टम, नवम, दसम, एकादश, द्वादश। हर भाव में जो गिनती लिखी है उसका स्वामी आप यहाँ से देखेंगे और यहाँ नोट कर लेंगे। जैसे हमें नवमेश जानना है तो नवम भाव ये है, नवम भाव में पाँच नंबर, पाँच नंबर मतलब सूर्य होता है, तो इस कुंडली में नवमेश कौन सा ग्रह है? सूर्य। तो आप अपने हर घर के स्वामियों को जान लीजिए। दूसरी चीज, यह बेसिक टर्म प्रयोग होगा कि कुंडली में केंद्र और त्रिकोण का प्रयोग अभी इन सूत्रों में होगा। तो सबसे पहले आप जान लीजिए केंद्र कौन से हैं। पहला घर, चौथा घर, सातवां घर और दसवां घर केंद्र होता है सबकी कुंडली में। ये पहला घर, ये चौथा, सातवां, दस, दसवां, ये जो बीच के चारों घर हैं ये केंद्र हैं। दूसरा टर्म जो बहुत प्रयोग होगा वह त्रिकोण शब्द का प्रयोग होगा। त्रिकोण कौन कौन से हैं? लग्न, पंचम और नवम, यानी पहला घर, पांचवा घर और नौवां घर, ये त्रिकोण हैं। तो इनका प्रयोग आज के वीडियो में होने वाला है। पहले आप इतना निकाल लीजिए वीडियो को पॉज करके, फिर आगे आप ये कैलकुलेशन कर सकते हैं बड़े आसानी से। सबसे पहले हम बात करेंगे गज केसरी योग की। यह अच्छा, ये सारे जितने भी योग हैं ये आपको ये सब कुछ दिलाने में सक्षम है। किसी की कुंडली में जितने अधिक से अधिक योग होंगे वह व्यक्ति उतना ही समाज में नामी हो जाएगा, यश कीर्ति प्रसिद्धि पाएगा, लोगों के लिए उपयोगी हो जाएगा। किसी की कुंडली में इसमें से एक ही योग है तो अल्प मात्रा में रिजल्ट मिलेगा। जितना अधिक से अधिक योग होगा उतना ही बेहतर परिणाम आपको मिलेगा। चलिए गजकेसरी योग के बारे में हम आपको बता देते हैं। गजकेसरी योग कब होता है, आप अपनी कुंडली देखेंगे। अगर आपकी कुंडली में गुरु महाराज यानी बृहस्पति, गुरु ग्रह या चंद्र ग्रह एक साथ बैठे हों तो गजकेसरी योग बनेगा। गुरु और चंद्रमा एक साथ हों या गुरु और चंद्रमा एक दूसरे से केंद्र में हों, यानी जहां पर गुरु बैठा हो वहां से चंद्रमा चौथे, सातवें या दसवें घर में हो तो गजकेसरी योग बनेगा, साथ होने से और केंद्र में होने से। उदाहरण कुंडली में मैं आपको समझाता हूं। इस उदाहरण कुंडली में जहां चंद्रमा बैठा है वहां से गुरु चौथे भाव में है, एक दो तीन चार, तो यहाँ पे गजकेसरी योग बन गया। अब गुरु से अगर हम चंद्रमा को गिनेंगे तो दसवें घर में आ गया, यानी गुरु से चंद्रमा दसवें घर में तो केंद्र में है। अगर गुरु चंद्रमा एक साथ हो या एक दूसरे से केंद्र में हो तो गजकेसरी योग होता है। ऐसा जातक यश प्रसिद्धि कीर्ति विशेष रूप से पाता है। यहाँ पर धनु लगन की कुंडली है, इसमें जो है गुरु कारक भी है। तो अगर गजकेसरी योग में चंद्रमा या गुरु में से कोई एक कारक ग्रह में आ जाए या दोनों ही कारक में आ जाए तब गजकेसरी योग का पूर्ण लाभ मिलता है। अगर गुरु और चंद्रमा कारक नहीं है तब गजकेसरी योग का साठ परसेंट लाभ मिल सकता है अधिकतम, वह निर्भर करेगा कि प्लेसमेंट कहाँ है। तो एक तो योग गजकेसरी हो गया। दूसरा योग हम लेते हैं राजाधिराज योग। नाम से ही स्पष्ट है, राजाधिराज यानी बहुत से लोगों पर शासन करने वाला।
यह योग पुराने समय में चक्रवर्ती राजा बनाता था, तो आज चक्रवर्ती राजाओं का तो समय है नहीं। राजाधिराज योग होगा तो कई देशों के सरकारों से ऐसे व्यक्ति की पैठ रहेगी, कई देशों की सरकारों से मिलना जुलना, बातचीत, व्यापार आदि रहेगा। यह योग कब बनता है? आपको अपनी कुंडली में पंचम भाव के स्वामी को देखना होगा। यानी राजाधिराज योग में जो पंचम भाव का स्वामी है वह बलवान होना चाहिए, और पंचम भाव के स्वामी के बलवान होने के साथ साथ कुंडली के नवम और दसम भाव के स्वामियों का योग होना चाहिए केंद्र में। इस कुंडली में पंचम भाव का स्वामी मंगल है। अब मंगल यहाँ पे कारक ग्रह है, पंचमेश है, कारक है, शनि के घर में बैठा है, बहुत बलवान तो नहीं है क्योंकि शत्रु राशि में है, लेकिन जो तीसरा भाव होता है ये मंगल के लिए बलवान होता है, यानी भाव वाइज मंगल बलवान भी है, यानी मंगल ना बहुत कमजोर है ना बहुत बुरा है। यहाँ पे मंगल जो है पंचम भाव का स्वामी ठीक स्थिति में है। नीच का होता तो हम इसे खराब मान लेते, अस्त होता तो खराब मान लेते। भाव में अच्छा है, राशि से थोड़ा सा पीड़ित है, लेकिन मंगल के पीछे गुरु बैठा हुआ है। जिस ग्रह के पीछे गुरु बैठा होता है गुरु उस ग्रह के दोषों का शमन कर देता है, इस चीज को याद रखिएगा। जिस भाव के पीछे गुरु बैठा होता है उस भाव के दोषों को भी खत्म करता है, क्योंकि वो गुरु है ना, मंगल के पीछे ही बैठा है तो मंगल को सुधार के रखेगा। तो यहाँ पे पंचम भाव का स्वामी मंगल हुआ, इसी में यह स्वामी जो पंचम भाव का है अस्त ना हो नीच ना हो, तो यहाँ पे ये दोनों नहीं है। अगला इसी में और जुड़ता है कि जो टेंथ लॉर्ड है, दसम भाव का स्वामी प्लस नाइन्थ लॉर्ड, ये दोनों दसम भाव के स्वामी और नवम भाव के स्वामी एक साथ हो और केंद्र में हो, तो इस कुंडली में टेंथ लॉर्ड बुध है, दसम भाव का स्वामी बुध है, छह नंबर की गिनती लिखी है, आप यहां से देख के जान सकेंगे कि किस भाव का स्वामी कौन सा ग्रह है। और नवम भाव का स्वामी सूर्य है, तो बुध और सूर्य की युति यहाँ पे बनी हुई है, वो भी कहाँ बनी है, केंद्र में बनी हुई है। तो इस कुंडली में राजाधिराज योग पूर्ण रूप से घटित है। मैं लास्ट में बताऊंगा आपको कि ये कुंडली भी किसकी है, तो आपको और ज़्यादा रोचक लगेगा। जो मैंने शुरू में बोला टाटा बिरला अडानी अंबानी का योग है कि नहीं, उन्हीं में से किसी की कुंडली है ये। आगे चलेंगे, ये योग आपको समझ में आ गया होगा।
पद्म सिंहासन योग। पद्म सिंहासन योग कैसे बनता है? इसमें आपको दसम भाव के स्वामी को लेना है, यानी टेंथ, दसम भाव को टेंथ बोलेंगे और स्वामी को जगह कम है इसलिए मैं यल लिख रहा हूं, यल फॉर लॉर्ड, लॉर्ड मतलब स्वामी। तो दसम भाव के स्वामी को हम लेते हैं। अगर दसमेश जो है वह केंद्र या त्रिकोण में बैठा हो, दसम भाव का स्वामी कहाँ हो, केंद्र में हो या त्रिकोण में बैठा हो, तो यहाँ पे यह योग बन जाता है। उस ग्रह को नीच नहीं होना चाहिए, अस्त नहीं होना चाहिए। अगर शत्रु घर में है तो थोड़ा सा कम प्रबल, मित्र के घर में है तो और प्रबल, स्वराशि का है तो और प्रबल, उच्च का है तो और प्रबल, और अंश बल भी देखना चाहिए। तो पद्म सिंहासन योग में दशमेश केंद्र त्रिकोण में हो या द्वितीय भाव में भी होने से यह योग बनता है। दशमेश द्वितीय भाव में चला जाए तो भी यह योग बन जाता है। <clears throat> अब इस उदाहरण कुंडली में हम लेते हैं, दस दसम भाव का स्वामी यहाँ पर बुध है, दसम भाव का स्वामी बुध है और वह केंद्र में बैठा हुआ है, लगन में ही बैठा हुआ है। अगर यही बुध द्वितीय भाव में बैठता तो भी यह योग बनता। यही दसम भाव का स्वामी बुध अगर पंचम भाव में या नवम भाव में बैठता तो भी यह योग बन जाता। तो ये पद्म सिंहासन योग आपको समझ में आ गया होगा। दूसरा है लक्षाधिप योग यानी लखपति का योग। बहुत से लोग सवाल करते हैं कि हमारी कुंडली में लखपति योग, करोड़पति योग, अरबपति योग है कि नहीं है। तो इस लक्षाधिप योग में हम दूसरे भाव के स्वामी को लेते हैं, सेकंड हाउस के लॉर्ड को लेंगे, इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड को लेते हैं यानी एकादश भाव के स्वामी को देखेंगे। उसके साथ साथ यहाँ पर हम नाइन्थ हाउस के लॉर्ड को देखते हैं। इन तीन भावों के स्वामियों की हमें जरूरत पड़ेगी। आप देखिए द्वितीय भाव का स्वामी, ग्यारहवें भाव का स्वामी और नौवें भाव का स्वामी अगर बलवान होकर के केंद्र में बैठे, बलवान में देखिए ऐसा नहीं है कि अगर ग्रह बलवान नहीं है तो योग लागू नहीं है। ग्रह जितना अधिक बलवान होता जाएगा उतना ही अधिक यह योग लागू होगा। किसी के शरीर में विटामिन ए है, बी है, सी है तो है सबके शरीर में। थोड़ा अगर किसी को तकलीफ है तो आप देखेंगे हड्डी की तकलीफ है तो विटामिन डी कम हो जाएगी, ना कि है कि वो खत्म हो जाएगा।
फिर और अच्छा तंदुरुस्ती है तो वो और बढ़ेगी, विटामिन डी ज़्यादा अच्छा है तो ज़्यादा अच्छी शरीर। वैसे ही जानिए कि अगर योग में ग्रह कमज़ोर है तो उस योग का वही कमज़ोर वाला ही रिजल्ट मिलेगा, लेकिन मिलेगा। इस कुंडली में हम देखेंगे द्वितीय भाव का स्वामी, ग्यारहवें भाव का स्वामी और नौवें भाव का स्वामी ये केंद्र में है कि नहीं है। ये सभी योग तब बहुत कम हो जाते हैं या भंग हो जाते हैं योग में भाग लेने वाला ग्रह अगर अस्त हो, अगर योग में भाग लेने वाला ग्रह नीच का हो, योग में भाग लेने वाला ग्रह नीच नवमांश में हो, तो इनका दो चार पाँच परसेंट ही असर मिल पाता है। इस कुंडली में द्वितीय भाव का स्वामी शनि है, सेकंड लॉर्ड दस नंबर की गिनती का स्वामी कौन सा ग्रह होता है? शनि होता है, केंद्र में बैठा हुआ है। ग्यारहवें भाव का स्वामी कौन सा ग्रह है? सात नंबर है, शुक्र है, केंद्र में बैठा हुआ है। नाइन्थ लॉर्ड कौन सा ग्रह है? सूर्य है, वह भी केंद्र में बैठा है। अब यहाँ इस कुंडली में सबसे अच्छी बात जानते हैं क्या है कि ये जो तीन ग्रह हैं ये बार बार आ रहे हैं, और ये जो लग्न होता है ये केंद्र भी होता है, त्रिकोण भी होता है, इसको दोनों संज्ञाएं प्राप्त है। तो यहाँ पे जो सूत्र निकल रहा है कि द्वितीय भाव का स्वामी ये पन नवम भाव का स्वामी केंद्र में हो, तो नवम भाव का स्वामी सिर्फ केंद्र में ही नहीं है बल्कि त्रिकोण में भी पड़ रहा है। दसम भाव का स्वामी केंद्र में ही नहीं है, त्रिकोण में भी पड़ रहा है। बड़ा अच्छा कॉम्बिनेशन है। विकास जी वीडियो बनवा रहे हैं, कैमरे के पीछे उधर खड़े हैं, जिनको नींद आ रही है। चलिए देखते रहिए विकास जी को, समझते बूझते रहिए आप भी। धनागमन योग है, ये सूत्र आपको समझ में आया होगा। धनागम योग यानी व्यक्ति के जीवन में निरंतर धन आए, ऐसा योग कौन सा होता है? व्यक्ति कभी खाली ना बैठे, बेरोजगार ना होने पाए, तभी यह महान बनने का योग आएगा। तो धनागमन योग कब होता है? इसमें हम सेकंड लॉर्ड को लेते हैं, द्वितीय भाव के स्वामी को हमको इसमें लेना है। इसके अलावा ग्यारहवें भाव के स्वामी को लेना है। अगर द्वितीय भाव का स्वामी और ग्यारहवें भाव का स्वामी कुंडली में केंद्र स्थान में या त्रिकोण स्थान में बैठा होगा तो जीवन में निरंतर आय का योग रहेगा। द्वितीय भाव का स्वामी शनि है, केंद्र में बैठा है। ग्यारहवें भाव का स्वामी शुक्र है, केंद्र में बैठा है, त्रिकोण में भी पड़ रहा है। तो इस कुंडली में जीवन में निरंतर धनागमन का योग भी बन गया है। द्वितीय और ग्यारहवें भाव का स्वामी अगर केंद्र या त्रिकोण में हो तो धनागम योग होता है।
अगला योग जो इस कुंडली में बना है, शुभ धनार्जन। अगर आप बहुत ऊंचाई तक जाना चाहते हैं, अच्छी तरक्की करना चाहते हैं, तो आपका जो धन है वह शुभ मार्ग से आना चाहिए। गलत मार्ग से आएगा धन तो कभी ना कभी व्यक्ति कानून के शिकंजे में फंसेगा। जब तक उसकी अपनी राजनीतिक पहुंच और पहचान है तब तक तो बच सकता है, लेकिन सत्ता परिवर्तन होने पर वह फंसेगा। तो इसलिए जो आमदनी हो, जो आपको बहुत ऊंचे लेवल पर लेकर के जाए, वह अगर शुभ तरीके से है तो राजनीति बदलती रहेगी, सत्ताएं बदलती रहेंगी, लेकिन आपकी यात्रा सतत चलती रहेगी। तो शुभ धनार्जन योग तब होता है जब किसी भी कुंडली में इलेवेंथ हाउस में, ग्यारहवें घर में, एच फॉर हाउस, ग्यारहवें घर में शुभ ग्रह बैठा हो या शुभ ग्रह की दृष्टि हो। इसका मतलब यह नहीं है कि अगर क्रूर ग्रह बैठा हुआ है ग्यारहवें घर में तो आपकी आमदनी शुभ नहीं है। मैं वो नहीं बता रहा हूं, मैं सिर्फ शुभ धनार्जन योग का एक सूत्र बता रहा हूं, ना कि अगर ऐसा नहीं है तो आप ये कहिए मेरी कुंडली में यह योग नहीं है फिर भी मैं अच्छे तरीके से कमाता हूँ ईमानदारी से। ऐसा नहीं है कि क्रूर ग्रह है तो आप बेईमानी से कमाएंगे, लेकिन यह योग ज़्यादा बल प्रदान कर देता है। अन्य योगों पर भी निर्भर करता है कि क्या है कैसे है। अगर इलेवेंथ हाउस में शुभ ग्रह बैठा है, यहाँ पे चंद्रमा बैठा है जो कि सामान्य रूप से शुभ ग्रह ही होता है, अगर कृष्ण पक्ष का हो तो कमजोर हो जाता है, शुक्ल पक्ष का हो तो बलवान होता है। इलेवेंथ हाउस में नीच का ग्रह नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पे यह योग भी बना हुआ है। अगला योग होता है पर्याप्त आय योग। पर्याप्त आय योग का मतलब है अगर आप कोई भी इंटरप्रेन्योर शुरू कर रहे हैं, व्यवसाय शुरू कर रहे हैं, तो उसमें अगर शुरुआत में पर्याप्त आय होगी तभी आप जीवन में टिक सकेंगे, आगे बढ़ सकेंगे। अगर शुरुआत में ही आय आपकी बहुत घट जाए, आय रहे ही ना, तो बिजनेस आगे जाएगा ही नहीं। पर्याप्त आय जीवन, अगर अन्य कोई योग नहीं है, पर्याप्त आय का ही योग है तो भी जीवन सुखी चलेगा, सारी ज़रूरतें जीवन में पूरी होंगी। इसमें हम इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड को लेते हैं, ग्यारहवें घर के स्वामी को हम देखेंगे। अगर ग्यारहवें घर का स्वामी केंद्र या त्रिकोण में बैठा होगा तो पर्याप्त आय का योग रहेगा, केंद्र में हो या त्रिकोण में हो। अभी इसमें भी वृद्धि होती है, हर नियम में वृद्धि होती है। जैसे ग्यारहवें भाव का स्वामी केंद्र या त्रिकोण में हो गया, अब अगर वह धन के कारक बृहस्पति के साथ हो गया तो और भी अच्छा, द्वितीय भाव के स्वामी के साथ हो गया तो और भी अच्छा, शुभ ग्रह की दृष्टि पड़ गई तो और भी अच्छा।
छठे भाव के स्वामी के साथ हो गया, आठवें भाव के स्वामी के साथ हो गया तो बुरा हो गया, नीच का हो गया और बुरा हो गया, अस्त हो गया तो और भी बुरा हो गया। यानी आपको क्या है कि एक वीडियो में जो चीज़ें आपको मिलती हैं आपको उसे नोट करना है, जानना है, सीखना है, फिर वहीं पर उस एक ही वीडियो में उन चीज़ों से जुड़ी हुई चीज़ें ख़त्म नहीं हो जाती, लगातार सीखना पड़ेगा। कुछ यहाँ से मिलेगा, कुछ वहाँ से मिलेगा, फिर अंत में तराजू पे तौला जाता है, बुद्धि और तर्क की कसौटी पर तौल के रिजल्ट निकाला जाता है। सिर्फ इतना ही ज्योतिष नहीं है कि किसी ने इतना बोला तो आप उतना ही चेक किए और कह दीजिए ये गलत है, उसमें भी फिर बलाबल हमेशा देखा जाता है। ज्योतिष मतलब हर एक योग का, ग्रहों का बल। तो जब योग बताए जाते हैं तो बल नहीं बताए जाते, वह बल कितना है उस योग में ये अलग विषय है, वो आपको बहुत सारी चीज़ों से सीखना पड़ता है। भाग्यवान योग की चर्चा कर लेते हैं। भाग्यवान इस कुंडली में यह योग भी बना है, देख लेते हैं बना कि नहीं। ग्यारहवें भाव का स्वामी केंद्र में हो, ग्यारहवें भाव का स्वामी केंद्र में भी है, त्रिकोण में भी है। भाग्यवान योग कब बनता है? जब नाइन नाइन्थ हाउस, नौवें घर का स्वामी और ग्यारहवें घर का स्वामी एक साथ हो जाएं तो यह योग बनता है। नौवें घर का और ग्यारहवें घर का स्वामी एक साथ हो तो भाग्य योग बन जाता है। नौवें घर का स्वामी सूर्य और ग्यारहवें घर का स्वामी शुक्र है, दोनों एक साथ बैठे हुए हैं। देखिए ये पैनल पे हम आपको टीचिंग दे रहे हैं। जब हम पीछे व्हाइट बैकग्राउंड ले लेते हैं तो चेहरा बहुत क्लियर और साफ नहीं आता, जब दूसरे कलर का बैकग्राउंड रहेगा तो चेहरा अधिक साफ आएगा। ये प्रॉब्लम हमेशा रहेगी, चाहे कितनी ही लाइटिंग की सेटअप ना करें और कितनी कर ही लें, कर भी एक सीमित मात्रा में ही सकते हैं। सारा सोलर पैनल और बैटरी आधे घंटे में नहीं तो बैठ जाएगी, कितनी लाइट जला लें। अभी भी दो सौ वाट तक की लाइट जल रही है कमरे में। तो यहाँ पे नाइन्थ हाउस और इलेवेंथ हाउस का जो स्वामी है वो एक साथ हो तो यह योग भाग्यवान योग बन जाता है। यहाँ पे बना हुआ है। एक दूसरा भी योग होता है, अगर नाइन्थ हाउस का जो स्वामी है और जो सेकंड लॉर्ड है, दूसरे घर का स्वामी है, ये भी एक साथ हो या केंद्र में हो तो भी भाग्यवान योग बन जाता है। एक भाग्यवान योग और है, अगर आपके भाग्य नवम भाव का जो स्वामी है वह जिस राशि में बैठा है उसका स्वामी उच्च का हो तो महाभाग्य योग बनता है।
जैसे यहाँ पे नवम भाव का स्वामी सूर्य है, सूर्य किसके घर में बैठा है? गुरु के घर में बैठा है, तो गुरु यहाँ पे नीच हुआ, हालांकि नीच भंग हुआ है, अभी आगे अन्य योग में पता चलेगा। तो अगर भाग्य भाव का स्वामी जिसके घर में बैठा है वह ग्रह भी राजयोग बना रहा हो तो महाभाग्य योग हो जाता है। मानी योग कब होता है? अगर किसी भी व्यक्ति की कुंडली के टेंथ हाउस में, दसवें घर में शुभ ग्रह हो, ध्यान से सुनिए, टेंथ में शुभ ग्रह हो, शुभ ग्रह, एक तो ये पहला सूत्र। दूसरा सूत्र, दसम भाव में उच्च का ग्रह हो। मानी मतलब मान सम्मान मिलने मिलना, यश मिलना, प्रसिद्धि मिलना, नेम फेम मिलना। दसम भाव में शुभ ग्रह हो तो योग होता है, उससे प्रबल होता है जब दसम में कोई उच्च का ग्रह हो। अगर दसम भाव का स्वामी किसी शुभ ग्रह के साथ हो लेकिन छः आठ बारह में ना हो तो भी यह योग बनता है। दसम भाव का स्वामी शुभ ग्रह के साथ में यहाँ पर शुक्र के साथ में बैठा हुआ है, हालांकि सूर्य के भी साथ में है तो सूर्य के साथ बुद्धादित्य बना दिया तो सूर्य का नकारात्मक प्रभाव नहीं है। दसम भाव में उच्च का ग्रह हो, दसमेश जहां बैठा हो वहां पर कोई राजयोग बनाए या शुभ ग्रह के साथ बैठे, या फिर दसम भाव का जो स्वामी है वह केंद्र या त्रिकोण में बैठे तो मानी योग बन जाता है। सतकीर्ति योग, अच्छे कार्यों को करने का योग, यह कब बनेगा? सतकीर्ति योग तब बनता है। सत मतलब देखिए दो प्रकार की कीर्ति मतलब फेम, यश, प्रसिद्धि, दो प्रकार की प्रसिद्धि होती है। उसामा बिन लादेन भी प्रसिद्ध हैं और अन्य लोग भी, इंदिरा गांधी हो गए, महात्मा गांधी हो गए, कुमार विश्वास भी प्रसिद्ध हैं। हम आप लोगों में से भी बहुत सारे लोग भविष्य में प्रसिद्ध व्यक्ति बन सकते हैं। तो कुछ प्रसिद्ध होते हैं, कुछ कुप्रसिद्ध होते हैं। तो प्रसिद्ध सत्कीर्ति योग तब बनता है जब किसी के दसम भाव में शुभ ग्रह का प्रभाव होता है और दसम भाव में नीच और क्रूर ग्रहों का प्रभाव कम होता है तो सतकीर्ति योग बन जाता है। जब किसी व्यक्ति की कुंडली में तृतीय भाव में नीच राशि का कोई ग्रह नहीं होता है तो सतकीर्ति योग बनता है। जितनी भी कीर्ति मिलेगी कम ज़्यादा, वह अच्छे के लिए ही, गुड नेम के लिए ही मिलेगी। यात्रा योग की विचार कर लेते हैं, क्योंकि जब आप महान बनेंगे, नायक बनेंगे, बहुत अच्छा राजयोग बनेगा तो यात्राएं भी जीवन में होंगी। यात्रा का योग कब है? जब आपकी कुंडली में नवम भाव का स्वामी, नाइन्थ लॉर्ड और टेंथ लॉर्ड जो है ये एक साथ हो जाए, नौमेश और दसमेश एक साथ हो तो उच्च कोटि की यात्राओं का योग बनता है। उच्च कोटि का मतलब ऐसा व्यक्ति वायुयान में सफर नहीं करेगा, उसका खुद का ही वायुयान हो सकता है। सिर्फ इसी योग से नहीं देखेंगे, अगर अन्य भी योग कुछ मिल रहे हैं तो यह योग भी बहुत पूर्ण रूप से लागू होगा। अन्य योग थोड़ा कम मिल रहे हैं, यह योग मिल रहा है तो व्यक्ति चार्टर्ड प्लेन वगैरह में यात्राएं कर सकता है। नवम भाव और दसम भाव का स्वामी योग करें, एक साथ हों। नवम भाव का स्वामी सूर्य, दसम भाव का स्वामी बुध है। अभी मैं लास्ट में बताता हूं कि ये कुंडली किसकी है। यहाँ पर बुध है, दोनों एक साथ बैठे हुए हैं। परिवर्तन योग, अगर किसी भी कुंडली में दो ग्रह आपस में स्थान बदल लें तो यह परिवर्तन नाम का राजयोग लागू हो जाता है। अगर स्थान बदलने वाले ग्रह किसी केंद्र या त्रिकोण के स्वामी हों तो इस परिवर्तन योग का हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलता है। यहाँ पे लग्न का स्वामी गुरु शनि के घर में है और शनि जो है यहाँ पर गुरु के घर में बैठा हुआ है। दो अच्छे भावों का परिवर्तन है, लग्नेश और धनेश। लग्न को धन तो चाहिए ही, पराक्रम भी चाहिए। अगर लग्नेश छठे भाव के स्वामी के साथ परिवर्तन करे, अष्टम के साथ, द्वादश के साथ करे, तब अच्छा नहीं है। लेकिन यहाँ पे लग्नेश और धनेश का स्थान परिवर्तन हो रहा है और वो भी लग्नेश धन भाव में ही जाकर के परिवर्तन कर रहा है, तो यहाँ पे स्थान परिवर्तन राजयोग बहुत उच्च कैटेगरी का बना हुआ है। यह कुंडली किसकी है, अब इसकी भी चर्चा हम कर देते हैं। यह जो हमारे रतन टाटा हैं, टाटा ग्रुप के चेयरमैन हैं, यानी टाटा की कुंडली है ये। आप इसको उतार लीजिए, आपके उदाहरण में सीखने समझने में आपको मदद करेगी। तो ये इनकी कुंडली का हमने विवरण दे दिया। आगे अगर कभी मौका मिलेगा तो अडानी, अंबानी, इन लोगों की भी कुंडली पर योगों की चर्चा करेंगे। उम्मीद है पसंद आया होगा। लाइक कर दीजिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा। जय श्री कृष्णा।